क्रिया कलाप चार कक्षा के केंद्र में बैठे एक विद्यार्थी की आँखों पर पट्टी बांध दें यह ध्यान रखें कि नाग के छिद्र खुले रहें विद्यार्थी को निर्देश दें कि जब उसे ताली की आवाज सुनाई दे तब वह ताली के आवाज की दिशा को हाथ से दर्शाए अब शिक्छक इशारे से केंद्र में बैठे उस विद्यार्थी के बराबर दूरी पर आगे तथा पीछे एक-एक विद्यार्थी को इसी प्रकार दाई और बाई तरब एक-एक विद्यार्थी को ताली बजाने के लिए चैनित कर ले इन चैनित विद्यार्थियों को इशारे से बारी-बारी ताली बजाने के लिए निर्देशित करे शेश विद्यार्थी शांत रहकर हर बार ताली की दिशा एवं केंद्र में बैठे विद्यार्थी के द्वारा हाथ से दर्शाए गई दिशा का अवलोकन करें यह प्रक्रिया आठ से दस बार दोहराई जाए यह क्रिया कलाप अन्य विद्यार्थियों पर भी दोहराएं तथा देखें कि क्या सभी अवलोकन समान मिले क्या केंद्र में बैठे विद्यार्थी के द्वारा हमेशा ताली बजने की सही दिशा दर्शाई गई उस विद्यार्थी को इस प्रक्रिया में किस अंग से सूचना मिल रही थी उसके किस अंग के द्वारा प्रतिक्रिया दर्शाई जा रही थी आपने इस क्रिया कलाप में देखा कि केंद्र में बैठे विद्यार्थी के द्वारा दाई और बाई दिशा सही दर्शाई गई पर जब आगे या पीछे ताली बजाई गई तो तिशा दर्शाने में भ्रम हुआ हमारे दोनों कानों के बीच दूरी है इसलिए दाई और से आने वाली ध्वनी की सूचनाओं का दोनों कानों तक पहुँचने के समय में भी अंतर आ जाता है जिससे मस्तिश्क में इन सुचनाओं का भेद हो पाता है परन्तु आगे या पीछे से आने वाली ध्वनी की सुचनाओं के समय में कोई अंतर न होने के कारण मस्तिश्क में इनका भेद नहीं हो पाता अर्थात मस्तिश्क तक आने वाली सूचनाओं के प्रती मस्तिश्क हमेशा एक जैसी प्रतीक्रियाएं व्यक्त नहीं करता कई सूचनाओं की प्रतीक्रियाएं ब्रहमित रूप में होती हैं जैसा आपने उपरोक्त क्रिया कलाप में देखा क्या आप जानते हैं हमारे देश में मस्तिश्क सम्मंधी वर्तमान शोध कारियों से जुड़ी दॉक्टर शुभा तोले ने मस्तिश्क के विकास का व्यापक अध्यन किया है और कुछ अनच्छिक क्रियाओं एवं इस्मरन समंधी छेत्रों के विकास के लिए आवश्यक आनुवान्शिक पदार्थ की पहचान की है इसके लिए उन्हें विश्व भर में ख्याती प्राप्त हुई है उन्हें हमारे देश में सन 2010 में शांती स्वरूब भटनागर पुरुसकार से नमाज़ा गया है डॉक्टर शुभा तोले मुंबई के टाटा अनुसंधान केंद्र में अभी भी कारिरत है